यहाँ पे हम देख रहे हैं कुछ और प्रश्ण यहाँ पे हम लेवल 3 पे आ गए हैं सैलोजिजम के स्वागत है साथियों आप सभी का आशा ICS के यूटूब चैनल आशा ICS वार्चूल अकैडमी पे जहां हम देख रहे हैं सैलोजिजम याने न्याय निर्ड़यन या न्याय स संगत था और इसके अंतरगर्थ हम लगा रहे हैं अलग-अलग भागों में अलग-अलग तरीके से इनके प्रश्णों को समझने की कोसिस कर रहे हैं आई हम आचुके हे हैं लेवल 3 पे जहां हम पहले की पीक्षा कुछ और कठिन प्रश्णों पर विचार करेंगे और साथ में मिल करके इनका आंसर प्राप्त करेंगे तो आईए शुरू करते हैं पार्ट फोर सेलोजिजम का सबसे पहले देखते हैं अभ्याश प्रस्ण में हम पहला प्रस्ण जहां पे कथन दिया हुआ है सभी किताबें कॉपी हैं क्या बुलता है सभी किताबें कॉपी हैं कुछ पेन किताबें सभी किताबें कॉपी हैं यानि अगर आप इसको मैं कहता हूँ सीधे मिडल तम कैंसल करने वाले नियम को अपना है तो सभी किताबें कड़ गई यहां नीचे वाले में भी किताबें कड़ गया मैंने आपको बार-बार बताया कि मद्ध्यपद होगा है जो दोनों पंक्तियों में विद्यमान होता है दोनों कत्रों में विद्यमान होता है तो यहाँ पर किताबें मद्ध्यपद होगा मद्ध्यपद कैंसिल करो और ले आओ सही निसकर्ष बचा कुछ पेन कॉपी हैं तो करके देखते हैं इसको हम वेन डाइग्राम से इसको प्रूव करके देखते हैं यहाँ पर हमारा जो निसकर्ष ए है वो हमको मिलना चाहिए चलिए तो सभी किताबें यानि मैंने बार-बार कहा कि जिसके साथ सभी लगा हो उसको हमेशा अंदर रखना है दूसरी सर्किल के तो सभी किताबें क्या है? कॉपी है लीजिए सभी किताबें कॉपी है कॉपी है और कुछ पेन किताबें हैं तो आपको पेन का एक सर्किल बनाना है ऐसा सर्किल जो किताबों के कुछ भाग को टच करता हो ठीक है आपने ये बना दिया pen pen बना दिया तो देखे किताबों के कुछ भाग को टच करने के लिए copy से pen के सर्किल को गुजरना ही पड़ेगा ये nearest approach है ठीक है आपको हमेशा nearest approach के साथ में निकटतम सही उत्तर के साथ में जाना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि middle term को अगर cancel किया जाए किताबों को अगर cancel किया जाए तो आपके पास बचता क्या है भाई साथ देखें आपके पास बचता है कि सभी copy pen हैं सभी copy pen हैं का सिध्धान्त 80% प्रशनों पे सही बैठता है हम उन 20% पे भी चर्चा करेंगे जहाँ पर मद्यपद cancel करने से हमको सही उत्तर नहीं मिलता है और उसके लिए हमको निसकर्ष को पकड़ करके इस तरीके पे जाना होता है कि यहाँ middle term cancel करना काम करेगा या नहीं तो आईए व विकल्प एको चैन कर लेंगे और दो नमबर ट्राप्त कर लेंगे वहीं अगर हम दूसरा प्रशन देखें तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है पहला कथन कि कुछ shirt pant हैं कुछ shirt pant हैं और कुछ pant coat हैं दूसरा कथन क्या है कुछ pant coat हैं तो यहाँ पर अब आप अगर निसक और रहा है ठीक है तो यहाँ पर अगर आप देखें तो मध्यपद आपका pant बनता है मध्यपद क्या बनता है pant बनता है तो अगर आप यहाँ पर मध्यपद को काट करके सही answer लाना चाहें तो क्या आएगा कुछ shirt coat हैं कुछ shirt coat हैं जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है ठीक है लेकिन आपको अब यहाँ पर देखिए मैं इसके एक दूसरे पक्ष से भी परिचित कराना चाहूंगा न्याय नेड़यन का जो दूसरा पक्ष है वो क्या होता है कि यहाँ पर दोनों ही निसकर्ष सही है क्योंकि यहाँ पर कथन के अनुरूप वेन डाइग्राम की द पहली स्थिति यह बना कुछ शर्ट पैंट है तो आपको क्या बनाना पड़ेगा शर्ट का एक सर्किल बनाना पड़ेगा फिर एक सर्किल पैंट का बनाना पड़ेगा पैंट ठीक है और कुछ पैंट कोट है तो यह इस प्रकार से कवर कर सकता है कोट ठीक है अब अगर दिखते हैं कि मद्यपद के कैंसिल होते ही मद्यपद के विलोपित होते ही शर्ट और कोट में कोई संबंध नहीं रह गया उनको जोडने वाली कड़ी जो है वो तूट गई तो यहां पर शर्ट और कोट का कोई संबंध नहीं बना तो यहां पर हमको पहला कथन पहला निसकर् लेकिन दूसरा वाला भी सछी है क्योंकि कई बार क्या होता है कि दो कथनों के एक या एक से अधिक वेन आरेक बनने की समभावनाएं होती है, तो आगिये हम दूसरे समभावना पे भी नजर डाल ले अब देखे, दूसरी समभावना यह हो सकती है कि हमने बना दिया कुछ shirt pants है बना दिया ये बना दिया shirt ये बना दिया वाईज़ा pant अब ये तो मेरा विचार था कि मैं इस परकार का बनाया था कोई और बंदा आया बोलता ही नहीं वाईज़ा मैं तो यहां से बनाऊंगा अब कुछ shirt coat है तो coat तो मैं यहाँ से बनाऊगा, इस प्रकार बनाऊगा शर्ट को मैंने cover किया, लेकिन मेरे साथ क्या cover हो गया शाथ में pant भी cover हो गया तो मैने shirt को cover किया तो मैंने सैयोग से जो pant वाला part था वो भी cover कर लिया तो यहाँ पर जब आप मद्धेपड को cancel करेंगे याने इसमें मध्यपद क्या है इसमें मध्यपद है शर्ट मध्यपद है शर्ट तो जब आप समाचाऊंगा इसमें मध्यपद है पैंट तो जब आप पैंट को कैंसिल करोगे पैंट को जब cancel करोगे तो आपके पास जो वेनार एक पनेगा वो है shirt का कुछ पार coat को cover कर रहा है coat का कुछ पार shirt को cover कर रहा है तो कुछ shirt coat है कह सकते हो या कुछ coat shirt है ये कह सकते हो तो दूसरा निसकर्ष भी आपको सही मिल रहा है बहराल अब आपको देखना है विकल्प में कि क्या विकल्प में ऐसी संभावनाएं मौदूद है जी हाँ है यहाँ पे C option देखिए या तो एक सही है या तो दो सही है मतलब या तो निसकर्ष एक सही या तो निसकर्ष दो सही याने और दोनों ही निसकर्ष कों के सत्यता का विकल्प अगर दिया हुआ है तो हमको वो विकल्प चुनना है जहाँ पे दोनों निसकर्ष को सही बताया जा रहा है अच्छा एक चीज़ यहां ध्यान देने योग्य बात और है कि माली जे निसकर्ष में ऐसा option ना हो या तो एक सही या दो सही ना हो केवल एक सही या दो सही इस प्रकार से दिया हो या एक सही दो गलत इस प्रकार से दिया हो तो जो भी दोनों में से आपको सही विकल्प यहां मिल जाएगा आप उसको उसका चैन कर लेना ठीक है तो आपको सही उत्तर प्राप्त हो जाएगा चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और प्रश्ण के साथ थोड़ा और लेवल हाई करके ताकि आपको और अच्छे तरीके से विनारिक के सिध्धानतों को समझाया जा सके